हाय एवरीवन, ये वीडियो पार्ट नंबर थ्री है, आप लोग के लिए लेकर आया हूँ। आपको पता है कि ये सीरीज चल रही है Application of Integration की, जो कि एक्सरसाइज 8.3 का तीसरा नंबर क्वेश्चन है। ये थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन है, आपको यहाँ पर समझना होगा। देखो अभी इससे पीछे वाले सारे मैंने क्वेश्चंस कराए थे, उस पर एक्स एक्सिस पे लिखा, आपको क्वेश्चन सॉल्व करना था। इसमें वाई एक्सिस के बाउंडेड एरिया पर निकालना है। कुछ ऐसे इसका आपका फिगर बनेगा। अगर अच्छे से अगर मेरे फर्स्ट फर्स्ट वीडियो नहीं देखे हैं तो उसमें जाकर आप देख सकते हो कैसे सारे फिगर बनाने के लिए मैंने सिखाया है। ये ऐसा कुछ फिगर बनेगा, x square equal to four y, ठीक है। अब कुछ यहाँ पर आपको पता होगा कि जीरो होता है, y की वैल्यू यहाँ पर वन होगी, y की वैल्यू यहाँ पर टू होगी, y की वैल्यू थ्री होगी, कुछ ऐसे हो गई फोर। तो ये कह रहा है कि y टू से, मतलब y टू कुछ ऐसे यहाँ पर होगा, ठीक है, y फोर कुछ यहाँ पर ऐसे होगा। इनके बीच का फर्स्ट कोऑर्डिनेट में, मतलब ये वाला, ये वाला कोऑर्डिनेट नहीं, ये तो सेकंड कोऑर्डिनेट हो जाता है, ये फर्स्ट वाला कोऑर्डिनेट का आपको फिगर बनाना है, यानी y टू से y फोर पे। एक बात इस पे अच्छा से याद रखिएगा कि ये y एक्सिस पे हमें निकालनी है एरिया, यानी ये इसका फॉर्मूला हो जाएगा दो से फोर, यहाँ x dy, जिस एक्सिस पे निकालना रहता है उसके विद रिस्पेक्ट यहाँ पर डी एक्स या डी वाई हमें यहाँ पर रखना पड़ता है, लेकिन हम यहाँ पर एक्स वाई एक्सिस पे निकाल रहा हूँ इसीलिए डी वाई रखा हूँ। अब हमारा इक्वेशन क्या दिया है, x square equal to four y दिया है, ठीक है, यानी x का यहाँ से फॉर्मूला निकालेंगे तो ये x अंडर रूट में y हो जाएगा। इस x की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दीजिए, दो से फोर, यहाँ पर two under root y d y हो जाएगा। टू कांस्टेंट है, बाहर निकालेंगे कितना हो जाएगा टू, ये टू, ये फोर हो जाएगा, और y के power one by two d y. जब इसको डिफरेंशिएट करेंगे आप अच्छी तरीके से तो y थ्री बाई टू हो जाएगा, ये थ्री बाई टू हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं। और यहाँ पर दो से चार। अब इस अपर लिमिट और लोअर लिमिट की वैल्यू आप पुट कीजिए, कैसे पुट करेंगे, यहाँ पर फोर हो जाएगा, फोर के पावर थ्री बाई टू हो जाएगा, थ्री बाई टू होगा, माइनस यहाँ पर टू के पावर थ्री बाई टू और ये हो जाएगा थ्री बाई टू। अब जब इसको सॉल्व करेंगे आप तो ये हो जाएगा टू के पावर टू और उसका पावर थ्री बाई टू अपान में थ्री बाई टू, और ये टू के पावर थ्री बाई टू और थ्री बाई टू। जब इसको टू से टू कैंसिल करेंगे तो कितना बच जाएगा टू, और टू के पावर कितना हो जाएगा एट और थ्री बाई टू माइनस, इसको दो को मैंने पिछले वाले वीडियो में बताया था कि थ्री के पावर टू को क्या लिख सकते हो आप बताओ, दो और दो के पावर वन बाई थ्री लिख सकते हो। अब इसको जानते हो कि बेस सेम रहता है तो ऊपर पावर ऐड हो जाता है तो यही तो आएगा, यानी आप लिख सकते हो टू अंडर रूट टू लिख सकते हो, बस आपको वही करना है, two under root two अपान में थ्री बाई टू, ठीक है। अब थोड़ा सा इसको इजीली सॉल्व करोगे तो आपका आंसर पा जाओगे आप अपने पूरे अच्छे से। ये टू हो जाएगा, ये टू ऊपर जाएगा, यहाँ पर टू हो जाएगा, और एट अपान में थ्री हो जाएगा। ये टू इसमें मल्टीप्लाई होगा, ये टू ऊपर चला गया, ये टू फिर इसमें मल्टीप्लाई होगा, two multiply two under root two है, और ये थ्री ऊपर जाएगा, ये वाला भी तो टू ऊपर जाएगा, तो यहाँ पर टू एक और आ जाएगा, अपान में थ्री हो जाएगा। तो इस सारे चीज़ को आप सॉल्व करोगे तो आंसर पा जाओगे, ठीक है। Thank you. इसी तरह आप हमारे वीडियो पे बने रहें। अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ऐसे ही वीडियो कंटिन्यू चलती रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन को नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much.